स्टूडेंट्स, आज हमारा जो रिएक्शन है वो हम रिएक्शन नंबर थर्ड की तरफ बढ़ चुके हैं। शायद आपको याद होगा कि हमारा टॉपिक चल रहा है फोर, इसका हम रिएक्शन नंबर थर्ड ले रहे हैं और ये इसमें हम इसका पहला पार्ट ले रहे हैं reaction A from acyl chloride. Acyl chloride का आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर में इसको हम एसिड क्लोराइड भी कहते हैं। असाइल ग्रुप किसे कहा जाता है? असाइल ग्रुप कहा जाता है R C double bond O को। इस ग्रुप को R C double bond O को हम असाइल कहते हैं। अब क्लोराइड है मतलब कि आपको क्या लगाना है, सी एल। तो ये जो स्ट्रक्चर यहाँ पे बना हुआ है इस स्ट्रक्चर को हम कहते हैं असाइल क्लोराइड। ये एक काफ़ी इंपॉर्टेंट रिएक्शन है असाइल क्लोराइड से एल्डिहाइड बनाने वाला, और इस रिएक्शन को हम कहते हैं Rosenmund Reduction. Rosenmund Reduction कई बार पेपर में पूछा जाता है और डायरेक्टली इस पर एक क्वेश्चन आ सकता है, explain Rosenmund reduction, write short notes on Rosenmund reduction, जिसमें आपको याद रखना है कि आपका रिएक्टेंट या सबस्ट्रेट हम जिसे कहते हैं वो होगा असाइल क्लोराइड। असाइल क्लोराइड का हमें रिडक्शन करना होता है, रिडक्शन मतलब एडिशन ऑफ हाइड्रोजन। अब इसमें किसी ना किसी कैटलिस्ट का हमें इस्तेमाल करना है। कैटलिस्ट होगा हमारे पास पैलाडियम और बेरियम सल्फेट इसे पॉइजन कर रहा होगा। पॉइजन कैटलिस्ट का मतलब ऐसा कैटलिस्ट जो रेट ऑफ रिएक्शन को कम करता हो। ठीक है, रिएक्शन समझते हैं। रिएक्शन बड़ा सिंपल है। असाइल क्लोराइड हमने लिया, हाइड्रोजनेशन करना है, बराबर, हाइड्रोजन ऐड करना है, तो ये, ये जो हाइड्रोजन है ये दे देंगे हम कार्बोनिल कार्बन को। ठीक है, ये रिएक्शन में ये दिया हमने कार्बोनिल कार्बन को और एक दे दिया हमने क्लोरीन के साथ में ताकि वो एच सी एल बन के बाहर निकल जाए। ये कैटलिस्ट है, याद रखें कि ये सिर्फ रिएक्शन के रेट को कम या फिर बढ़ाते हैं। यहाँ पे आपको बस हाइड्रोजन की यानी क्लोरीन की जगह पे हाइड्रोजन लगा देना है। तो इस प्रकार हम क्या बना लेंगे यहाँ पे, एल्डिहाइड। Rosenmund Reduction ये असाइल क्लोराइड से एल्डिहाइड बनाने का सबसे बढ़िया तरीका है। ठीक है, इसमें एलिफैटिक, एरोमेटिक सभी तरह के एल्डिहाइड बनाए जा सकते हैं। इथेनॉइल क्लोराइड का मैंने एक एग्जांपल लिया है, इसका भी हमने इसमें हाइड्रोजन को ऐड किया है in presence of palladium and poison by B A S O four. इस कैटलिस्ट को हम कहते हैं लिंडलार्स कैटलिस्ट। मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, इस कैटलिस्ट को हम क्या कहते हैं, लिंडलार्स कैटलिस्ट। ठीक है, लिंडलार्स कैटलिस्ट कई बार एग्जामिनेशन में ऐसा भी लिख, एरो पे लिंडलार्स कैटलिस्ट लिख दिया जाता है। और ये एक चीज़ इसमें जो याद रखना है कि आप कार्बन चेक करें, number of carbon atoms in reactant and number of carbon atoms in product are always same.
बट नेमिंग में थोड़ा सा गड़बड़ होता है। यहाँ पे नेमिंग में इथेनोइल क्लोराइड लिखा जाएगा, बट रिएक्ट रिएक्टेंट के लिए और प्रोडक्ट के लिए इसका नाम क्या हो जाएगा, प्रोपेनल, क्योंकि एल्डिहाइड के नेमिंग करते वक्त हम इस कार्बन से नंबरिंग करते हैं और कैलकुलेट करते हैं। I hope बड़ा आसान रिएक्शन है, आपकी ये बात समझ में आ गई है कि Acyl क्लोराइड से एल्डिहाइड किस तरह बनाए जाते हैं। एक और मैंने एग्जांपल लिया है बेंजोइल क्लोराइड का, इसमें भी हमने लिंडलार्स कैटलिस्ट को यूज़ किया, हाइड्रोजन को ऐड किया, बेंजोइल क्लोराइड हमें क्या देगा, बेंजल डिहाइड। इसमें एक क्वेश्चन मैंने आपके लिए रखा है, क्वेश्चन बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, आप इसे समझ पाएंगे, ठीक है। What if we does not add B A S O four in Rosenmund reduction. अगर हम ये जो B A S O four है इसे इस रिएक्शन में ऐड नहीं करते हैं तो क्या होगा, रिएक्शन कहाँ तक जाएगी, ये रिडक्शन कहाँ तक होगा, क्या ये रिडक्शन सिर्फ एल्डिहाइड वाले स्टेज तक रुक जाएगा, क्या इसका जो स्टॉपेज है वो एल्डिहाइड तक के ही रुकेगा या फर्दर रिडक्शन होगा। ठीक है, आपको इस डायरेक्शन में सोचना है क्या इसका फर्दर जो है रिडक्शन होने वाला है या नहीं होगा। ठीक है, बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है करने की। स्टूडेंट्स, हम बढ़ रहे हैं रिएक्शन फोर्थ का जो बी हेडिंग है हमारा, Acyl क्लोराइड से कीटोन कैसे बनाया जाए। इसके पहले वाले पार्ट में हमने पढ़ा था कि Acyl क्लोराइड से एल्डिहाइड कैसे बनाए जाते हैं, उसे हमने Rosenmund Reduction नाम दिया था, जिसमें हमने Acyl क्लोराइड को के साथ में हाइड्रोजन को रिएक्ट किया था in presence of Lindlar's catalyst. Lindlar's catalyst हम कहते हैं पैलाडियम और poison by B A S O four that is barium sulphate को। अभी हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं कि Acyl क्लोराइड से कीटोन कैसे बनाया जाए। एक्चुअली ये दो स्टेप में होता है रिएक्शन। एग्जामिनेशन में हम सिंगल स्टेप में भी इस रिएक्शन को लिख सकते हैं। अब वो डिपेंड करता है कि कितने मार्क्स के हिसाब से ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कॉम्पिटिटिव पॉइंट ऑफ व्यू से भी इस पर डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चलिए पहले समझते हैं कि Acyl क्लोराइड से कीटोन किस प्रकार बनाए जाते हैं। हम यहाँ पे डाई अल्किल कैडमियम को यूज़ करेंगे। याद रखें कि वर्ड से बहुत सारी चीज़ें क्लियर होती है। डाई मीन्स टू एल्काइल, अब ये चाहे तो सेम हो चाहे तो डिफरेंट हो। Dialkyl cadmium when treated with acyl chloride gives ketone, बराबर। डाई अल्काइल कैडमियम अब कैसे बनाए जाते हैं, ये एक प्रॉब्लम है, ठीक है। तो di alkyl alkyl cadmium is prepared by the action of cadmium chloride with Grignard reagent, ठीक है। अब यहाँ पे हमने ले लिया है एक ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। ग्रिग्नार्ड रिएजेंट को हम रिएक्ट करेंगे कैडमियम क्लोराइड के साथ तो हमें मिल जाएगा डाई अल्काइल कैडमियम। क्लियर होगी बात। डाई अल्काइल कैडमियम को अब हमारा आता है नेक्स्ट स्टेप कि किसके साथ में रिएक्ट करना था, Acyl क्लोराइड। तो हमारे पास में ये है Acyl क्लोराइड का स्ट्रक्चर। Acyl क्लोराइड को हम रिएक्ट करने वाले हैं डाई अल्काइल कैडमियम के साथ। जब ये रिएक्शन होगा, देखिए रिएक्शन बैलेंस है, यहाँ से दो क्लोरीन बाहर निकलेंगे, किसके साथ कंबाइन हो जाएंगे, कैडमियम के साथ, ठीक है। ये रिएक्शन को मैं इस तरह से समझाना चाहता हूँ कि ये कैडमियम के साथ में ये क्लोरीन बाहर हो गया, वापस C D C L two बन गया आपका, ठीक है, वापस C D C L two बन गया, और ये जो आर था वो अब इस जगह पे जुड़ जाएगा क्लोरीन वाले, तो अब ये स्ट्रक्चर बन जाएगा R dash C double bond O R, जो कि किसका फॉर्मूला होता है, कीटोन का। वेरी गुड, बात समझ में आ रही है। डाई अल्काइल कैडमियम को Acyl क्लोराइड के साथ में रिएक्ट करने पे क्या मिलते हैं, कीटोन, ठीक है। ये कीटोन सिमेट्रिकल भी हो सकते हैं, ये कीटोन अनसिमेट्रिकल भी हो सकते हैं। अब डाई अल्काइल कैडमियम कैसे बनाया जाए, तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट को कैडमियम क्लोराइड के साथ में, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट को कैडमियम क्लोराइड के साथ में रिएक्ट करेंगे और यहाँ पे हमें मिल जाएगा डाई अल्काइल कैडमियम। कुछ एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे सॉल्व किए हैं, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि इथेनोइल क्लोराइड को जब डाईमिथाइल कैडमियम के साथ में रिएक्ट किया जाएगा तो क्या बन जाएगा, एसीटोन। अब आपके लिए क्वेश्चन ये है कि आप बेंजोफिनोन किस प्रकार बनाओगे। बेंजोफिनोन आपको प्रिपेयर करना है इस मेथड से, बेंजोफिनोन आपको बनाना है, तो आप किस प्रकार बेंजोफिनोन बना सकते हो। Acyl क्लोराइड से शुरुआत करके, मतलब कि बेंजोइल क्लोराइड आपके पास में है, ठीक है, बेंजोइल क्लोराइड से बेंजोफिनोन कैसे बनाया जाएगा, ये आप मुझे। Aldehydes And Ketones के प्रिपरेशन में हमारा नेक्स्ट हेडिंग है फ्रॉम नाइट्राइल्स। नाइट्राइल्स क्या होते हैं? अल्काइल नाइट्राइल्स का फॉर्मूला होता है R C triple bond N, इन्हें हम कहते हैं अल्काइल नाइट्राइल्स, ठीक है। ये भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, याद रखें कि ये भी इंपॉर्टेंट रिएक्शन है कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में, जे डबल ई में, नीट में, इस पे कई सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। कई बार इसका इंटरमीडिएट पूछा जाता है कि इंटरमीडिएट क्या बनेगा। हम सारी बातें करेंगे। नाइट्राइल से aldehydes और कीटोन किस प्रकार बनाए जाते हैं, खासतौर पे ये एक याद रखें कि ये एक ऐसा रिएक्शन है जिसमें हमें क्या मिलते हैं, एल्डिहाइड। एक्सक्लूसिवली एल्डिहाइड बनाने के लिए नाइट्राइल्स का हम इस्तेमाल करते हैं, ठीक। और उस रिएक्शन को हम कहते हैं स्टीफन रिएक्शन। इससे कीटोन भी बनाए जा सकते हैं, उस पर हम बाद में बात करेंगे। फिलहाल हम अभी बात कर रहे हैं सिर्फ और सिर्फ एल्डिहाइड के प्रिपरेशन पे, जिसको हम कहते हैं स्टीफन रिएक्शन। इसमें हमें क्या करना होगा, अल्काइल नाइट्राइल्स को रिड्यूस करना होगा। जब ये रिड्यूस होंगे तो क्या देंगे, इमाइन हाइड्रोक्लोराइड, ठीक है, इमाइन हाइड्रोक्लोराइड देंगे। रिड्यूस किसके साथ करना होगा, तो रिडक्शन आपको करना है स्टैनस क्लोराइड से। याद रखें स्टैनिक क्लोराइड भी होता है और स्टैनस क्लोराइड भी होता है। हमें किसका इस्तेमाल करना है, स्टैनस क्लोराइड का। स्टैनस क्लोराइड का फॉर्मूला होता है S N C L two, जो आगे आएगा ही, in presence of hydrochloric acid which On acid hydrolysis, which on acid hydrolysis gives aldehyde. इस रिएक्शन को हम स्टीफन रिएक्शन कहते हैं, ठीक है, विच ऑन एसिड हाइड्रोलिसिस। अब देखिए स्टेप क्या थी, पहले नाइट्राइल लेना है, रिडक्शन करके क्या बनाना है, इमाइन हाइड्रोक्लोराइड। बट रिडक्शन करने के लिए रिड्यूसिंग एजेंट चाहिए, वो क्या है, S N C L two, और किसके प्रेजेंस में, हाइड्रोक्लोरिक एसिड के प्रेजेंस में, ठीक है। ये देगा हमें इमाइन हाइड्रोक्लोराइड। अब इस इमाइन हाइड्रोक्लोराइड का हमें क्या करना है, एसिड हाइड्रोलिसिस, ताकि हमें क्या मिल जाए, अल्डिहाइड। रिएक्शन समझ लीजिए, इसे हम कहते हैं नाइट्राइल या अल्किल नाइट्राइल, मैंने शॉर्ट में नाइट्राइल लिखा है। इसका हमने रिडक्शन किया, ठीक है। जैसे रिडक्शन किया तो एक हाइड्रोजन मैंने कार्बन को दिया, एक हाइड्रोजन नाइट्रोजन को दिया। एरोज आपको सब कुछ समझा रहे हैं। In presence of stannous chloride, जिसका formula S N C L two N H C L, तो यहाँ पे मिल रहा है हमें R C H double bond N H. C H double bond N H के लिंकेज को ही हम क्या कहते हैं, imine. C H double bond N H मतलब सी डबल बॉन्ड एन, इस लिंकेज को हम इमाइन कहते हैं। अब यहाँ पे हमें मिल रहा है इमाइन हाइड्रोक्लोराइड, और इमाइन हाइड्रोक्लोराइड क्लोराइड मिलने के बाद हमें करना है एसिड हाइड्रोलिसिस। यहाँ पे आप एच थ्री ओ प्लस भी लिख सकते थे या सिंपल एच प्लस भी लिख सकते थे, दोनों में से कोई एक आप लिख सकते हैं, ठीक है। जैसे ही आपने हाइड्रोक्लोराइड या इसका एसिड हाइड्रोलिसिस किया तो यहाँ पे ये बॉन्ड ब्रेक हुआ, इस तरफ लग जाएगा एच टू ओ का ओ और यहाँ पे लग जाएगा एच टू, ठीक है। एन एच टू आपके पास में था, अब इसमें और एच टू ऐड कर दीजिए, क्या बन जाएगा, N H four C L, और इधर बन जाएगा R C double bond O H, और इस फॉर्मूले को ही हम क्या कहते हैं, एल्डिहाइड। बड़ा सिंपल सा रिएक्शन है, स्टीफन रिएक्शन। अल्काइल नाइट्राइल का रिडक्शन करेंगे स्टैनस क्लोराइड और एच सी एल के साथ में, इमाइन हाइड्रोक्लोराइड मिलेगा। इसका एसिड हाइड्रोलिसिस करना है, बॉन्ड को ब्रेक करना है, डबल बॉन्ड के एक तरफ आपको लगाना है ऑक्सीजन, दूसरे तरफ लगाना है एच टू, ठीक है। एक एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे करवाया है, बड़ा सिंपल सा एग्जाम्पल है, ठीक। एक को देंगे, एक नाइट्रोजन को हाइड्रोजन मिल जाएगा, दूसरा हाइड्रोजन कार्बन को मिल जाएगा, तो ये बच जाएगा C H double bond N H H C L. Acid hydrolysis किया C H three C H O, और क्या मिलेगा साथ ही साथ एन एच फोर सी एल। बड़ा सिंपल सा ये एक रिएक्शन है, क्लियर। इसमें बेंजोनाइट्राइल का भी मैंने रिएक्शन किया है, बेंजा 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 इमाइन हाइड्रोक्लोराइड बनाएगा, बेंजल्डिहाइड देगा, ठीक है। इसमें एक अल्टरनेटिव मेथड भी हमारे पास में है। अल्टरनेटिव मेथड क्या है, नाइट्राइल्स का रिडक्शन अगर स्टैनस क्लोराइड के साथ में नहीं हो पा रहा है तो हम इसका रिडक्शन करते हैं डाइबाल एच के साथ। डाइबाल एच क्या है, तो डाइबाल एच है डाई आइसोब्यूटिल एल्यूमिनियम हाइड्राइड, जिसको कई सारे कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में इस प्रकार भी लिखा जाता है। आई बी यू का मतलब होगा आइसोब्यूटाइल, दो बार है इसीलिए यहाँ पे ब्रैकेट के बाद में यहाँ पे दो लगा दिया है, और इसका मतलब होगा di isobutyl aluminium A L और हाइड्राइड। इसमें इस रिएक्शन का एक सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि जो डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड, जिसको हम ओलिफिनिक बॉन्ड्स भी कह सकते हैं, ये इसमें ब्रेक नहीं होंगे।
ठीक है। हाँ, बट ऊपर वाले रिएक्शन में, जो कि हमने इसके पहले वाला रिएक्शन जो स्टैनस क्लोराइड के साथ में किया था, अगर इसमें इस नाइट्राइल ग्रुप के अलावा कहीं पे डबल बॉन्ड होगा तो वो ब्रेक होगा, बराबर। अब यहाँ पे समझ लीजिए, अगर आपको डबल बॉन्ड ब्रेक नहीं करना, देखिए यहाँ पे ये नाइट्राइल ग्रुप है और ये एक ओलिफिनिक बॉन्ड है, मतलब डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड को हम ओलिफिनिक कह सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे multiple bond, carbon carbon multiple bond है, बट आपको इसको ब्रेक नहीं करना है। अगर आपको इसको ब्रेक नहीं करना है तो अब आपका रिड्यूसिंग एजेंट होगा डाइबाल एच। ये पहली स्टेप में यूज़ करेंगे और सेकंड स्टेप में हम इसका क्या करेंगे, हाइड्रोलिसिस। इस रिएक्शन में मैकेनिज्म में जाने की, बहुत ज़्यादा डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है, आपको सिंपल सिंपल याद रखना है कि नाइट्राइल का रिडक्शन करना है और वहाँ पे ये सी एन को कन्वर्ट करना है, सी ट्रिपल बॉन्ड एन को कन्वर्ट कर लेना है आपको C double bond O H में। बस इतना ही हमें काम करना है, बाकी का सब कुछ सेम रहेगा, एज it is रहेगा। देखिए बाकी का सब कुछ सेम है, सिर्फ C triple bond N convert हो चुका है C double bond O H में। ये किसने किया है, डायबल एच और एच थ्री ओ पॉजिटिव ने। दो मेथड है हमारे पास में नाइट्राइल से क्या बनाने के लिए, एल्डिहाइड। तो रिएक्शन को मैं थोड़ा सा समराइज कर रहा हूँ। हमने अल्काइल नाइट्राइल से शुरुआत की थी, अल्काइल नाइट्राइल्स, ठीक है। पहला मेथड इसमें था कि हम स्टैनस क्लोराइड और एच सी एल का इस्तेमाल करेंगे तो हमें मिल जाएगा एक इमाइन हाइड्रोक्लोराइड, ठीक है। अब इस इमाइन हाइड्रोक्लोराइड का हम एसिड हाइड्रोलिसिस करेंगे तो मिल जाएगा एल्डिहाइड। इसी में दूसरा मेथड ये है कि हम डाइबाल एच का इस्तेमाल करें, उसके बाद इसका एसिड हाइड्रोलिसिस कर दीजिए, ठीक है, तो आपको क्या मिल जाएगा, एल्डिहाइड। बस इसमें याद रखना है कि डबल और triple bond does not break और डज not reduce मैं यूज़ कर लूँगा, क्योंकि ये बेसिकली एक रिडक्शन का रिएक्शन है। क्लियर। अल्काइल नाइट्राइल के दो तरीके हैं, स्टैनस क्लोराइड के साथ, डाइबाल एच के साथ। ऊपर वाले के साथ जाएंगे, डबल और ट्रिपल बॉन्ड दोनों भी रिड्यूस हो जाएंगे। क्लियर।